हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं दूसरों की वीडियो को अपने यूट्यूब चैनल पे कैसे अपलोड करें और उससे पैसा कैसे कमाएं। आज पूरी प्रोसेस इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को आप पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा ताकि आपको पूरा इन्फॉर्मेशन मिले और फिर आप दूसरों की वीडियो को अपने चैनल पे अपलोड कर पाएंगे और पैसा भी कमा पाएंगे। तो चलिए फ्रेंड, बिना समय गवाए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं और जान लेते हैं कि कैसे हम दूसरों को वीडियो को अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, मैं इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी डिटेल के साथ बताने वाला हूं ताकि आपको अगर एक कन्फ्यूजन रहे कि हाँ अगर हम दूसरों के वीडियो यूज करेंगे तो कॉपीराइट आ जाएगा। तो फ्रेंड्स, तरीका क्या होता है अपलोड करने का, जो सही तरीका है वही आज हम आपको बताने वाले हैं। तो फाइनली फ्रेंड्स, मैं अपने मोबाइल फ़ोन के स्क्रीन पर आ जाता हूँ। आपको यहाँ पे साइड में देख सकते हैं, आपको स्क्रीन दिख रहा होगा मोबाइल का। सो फ्रेंड्स, आपको करना क्या है, देखिए फ्रेंड्स, अपने यूट्यूब चैनल पे अगर दूसरों के वीडियो के अपने चैनल पे अपलोड करना चाहते हो तो उसका एक रूल होता है, नियम होता है, कैसे अपलोड करना है, किस तरीके से अपलोड करेंगे तो आपके चैनल पे कॉपीराइट नहीं आएगा। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले मैं यहाँ पे यूट्यूब एप्लीकेशन ओपन करता हूँ। आप देख सकते हैं ओपन हो गया। और यूट्यूब एप्लीकेशन ओपन होने के बाद से फ्रेंड्स आपको करना क्या है, देखिए अब जो भी आपका चैनल है, जो भी कैटेगरी है, जिस भी कैटेगरी से रिलेटेड आप वीडियो अपलोड करना चाहते हैं अपने चैनल पे दूसरों का वीडियो, तो आपको करना क्या है, आपको सर्च बॉक्स में जाना है और यहाँ पे फ्रेंड्स आपको टाइप करना है उसी कैटेगरी के रिलेटेड, यानी टेक से रिलेटेड हम वीडियो बनाते हैं तो हम यहाँ पे टाइप करेंगे you subscriber. देखिए यहाँ पे हम टाइप करेंगे या थंबनेल। देखिए यहाँ पे टाइप किए थंबनेल कैसे बनाए, हम लिखने वाले हैं थंबनेल, थंबनेल कैसे बनाएं। देख सकते हैं हमने टाइप किया थंबनेल कैसे बनाएं। और मैं ये चाहता हूं कि थंबनेल कैसे बनाएं, किसी दूसरे का वीडियो इस टॉपिक पे किसी दूसरे का वीडियो को लेकर अपने चैनल पे अपलोड करूं तो कैसे अपलोड करना है। देखिए पहले तो यहाँ पे टाइप करना है आपका थंबनेल कैसे बनाए, ठीक है। अब यहाँ पे टाइप करने के बाद से फ्रेंड्स आपको सर्च पे क्लिक कर देना है। सर्च पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने बहुत सारा वीडियो आ जाएगा। तो फ्रेंड्स आपको करना क्या है, ऐसे तो अगर आप चाहें तो यहाँ पे बहुत सारे वीडियो आप उठा के अपने चैनल पे डाल सकते हैं, लेकिन इससे क्या होगा फ्रेंड्स कि आपके चैनल पे कॉपीराइट आ जाएगा। तो आपको करना क्या है फ्रेंड्स, जो तरीका सही है वो मैं बताने वाला हूँ ताकि आपको कॉपीराइट, बिना कॉपीराइट के आप दूसरों के वीडियो यूज कर पाएंगे। तो आपको यहाँ पे थ्री डॉट दिखेगा ऊपर की तरफ, यहाँ पे कॉर्नर में देख सकते हैं, यहाँ पे क्लिक करना है। और यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे एक फ़िल्टर नाम का ऊपर ऑप्शन मिलेगा, फिल्टर्स लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद से आपको फ्रेंड्स यहाँ पे आपको क्रिएटिव कॉमन्स एक ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे ब्लू में देख देख सकते हैं लिखा हुआ है ब्लू कलर में, क्रिएटिव कॉमन्स। फ्रेंड्स आपको यहाँ पे ट्रिक लगाना है और जैसे यहाँ पे ट्रिक लगाएंगे अब आपको करना है क्या फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है और जैसे ही आप अप्लाई पे क्लिक करेंगे अब आपके सामने वही वीडियो दिखेंगे जो आप अपने चैनल पे अपलोड कर पाएंगे। तो कैसे अपलोड करना है अभी भी स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को पूरा देखिए क्योंकि वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, नहीं तो आप ऐसे यूज कर लेंगे तो फिर कॉपीराइट तो आएगा ही आएगा। देखिए यहाँ पे मैं देखिए यहाँ पे मनोज देव के जैसा थंबनेल कैसे बना, ये भाई का वीडियो जो है ऊपर आ रहा है और यहाँ पे बहुत सारी वीडियो है जो आपको अच्छा लगे फ्रेंड। तो आपको करना क्या है, जैसे मान लीजिए इस भाई का वीडियो आप अपने चैनल पे अपलोड करना चाहते हैं जो फर्स्ट में दिख रहा है, तो इस वीडियो पे क्लिक करना है। देखिए वीडियो प्ले हो गया, तो इस वीडियो पे हमने क्लिक किया और चाहते हैं कि ये जो भाई बताया है और ये अच्छा से बताया है कि थंबनेल कैसे बनाएं। अगर ये आपको वीडियो पसंद आती है और ये चाहते हैं कि यही वाला वीडियो आप अपने चैनल पे अपलोड करें, तो करना क्या है फ्रेंड्स, सबसे पहले इनके जो डिस्क्रिप्शन है आपको ओपन करना है। देखिए यहाँ पे डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करना है और आपको स्क्रॉल करना है। यहाँ पे जैसे ही स्क्रॉल करेंगे फ्रेंड्स आपको नीचे की तरफ यहाँ पे लाइसेंस लिखा हुआ देख सकते हैं, लाइसेंस लिखा हुआ है और उसके नीचे लिखा हुआ है creative commons attribute licence reuse allowed, यानी ये वीडियो आप रीयूज कर सकते हैं, अपने चैनल पे अपलोड कर सकते हैं। यानी इस वीडियो को अपने चैनल पे अपलोड करेंगे तो आपको कोई कॉपीराइट नहीं मिलेगा, यानी बिना कॉपीराइट का आप इनका वीडियो यूज कर सकते हैं। लेकिन यूज करने का तरीका क्या है फ्रेंड्स ये भी जान लीजिए, वीडियो को स्किप मत करना और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स इसको तो आपको सबसे पहले अपने फ़ोन में सेव कर लेना है, ठीक है, और इस वीडियो को सेव कर लेना है। और यूज कैसे करना है, देखिए फ्रेंड्स डायरेक्टली आप क्या करेंगे, इस वीडियो को अपने चैनल पर अपलोड करेंगे तो ऐसा देखिए फ्रेंड्स यूट्यूब अलाउ नहीं करता है। आप दूसरों को वीडियो यूज कर सकते हैं, जो परमिशन दी है यूज करने के लिए, रीयूज करने के लिए वीडियो, उनका वीडियो यूज कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन उनका वीडियो फ्रेंड्स यूज करने से, देखिए मैं इसे हटा देता हूँ यहाँ से, दूसरों को वीडियो यूज करने से पहले फ्रेंड्स आपको करना क्या है, उसमें कुछ एडिटिंग करनी है, थोड़ी बहुत एडिटिंग करनी है। क्या एडिटिंग करनी है फ्रेंड्स, देखिए जैसे कि वो बोल रखे हैं, जो जो भी बता रखे हैं, तो उसके जगह पे आपको अपनी वॉइस दे देना है, ठीक है। वीडियो उनका है, तरीका उनका है, बस वहाँ पे आपको अपनी वॉइस ओवर कर लेना है उस वीडियो पे, और उसमें जो उनका इंट्रो है वो हटा देना है, वहाँ पे अपनी इंट्रो लगा लेना है, ठीक है। और आप कुछ शुरुआती में जो बोलते हैं लोग कि हेलो दोस्तों आज हम इस वीडियो में थंबनेल बनाना सीखने वाले हैं, चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं, कुछ इस तरीके से आपको स्टार्टिंग में बोल लेना है और उस वीडियो में ऐड करके जोड़ लेना है और लास्ट में कुछ जोड़ लेना है, यानी अपनी वॉइस ओवर उसमें कर देना है और उनकी वीडियो में से थोड़ा बहुत जो इंट्रो अगर लगा रखें तो इंट्रो काट के उनकी हटा दीजिए, ठीक है। और इंट्रो हटाने के बाद से अपनी ही इंट्रो वहाँ पे लगा सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद से अपन आपको शुरुआती में आपको बोलना है कि हेलो फ्रेंड्स आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं थंबनेल बनाना, तो इस तरीके से आपको बोल के और उस पर वॉइस ओवर कर लेना है। अपने जो क्रिएटिव होता है फ्रेंड्स उस वीडियो पे दिखाना है। वीडियो तो उनका रहेगा, ठीक है, जो बता रखे हैं, जैसे सिखा रखे हैं वो तो उनका रहेगा, ठीक है, लेकिन उसमें अपनी वॉइस ओवर दिखाना है, अपना क्रिएटिव जो होता है फ्रेंड्स दिखाना है। और फिर आप किसी का भी वीडियो अगर उस उन्होंने अलाउ कर रखा है कि उनकी वीडियो कोई यूज कर सकता है, रीयूज कर सकता है, तो उनकी वीडियो आप लेके आप अपनी चैनल पर अपलोड कर सकते हैं। थोड़ी बहुत आपको अपनी क्रिएटिव उसमें दिखाना होता है। फिर उसके बाद से आपके चैनल पर कोई कॉपीराइट नहीं आएगा और बिना मतलब ज़्यादा मेहनत किए आप दूसरों का वीडियो अपने चैनल पे अपलोड करके अच्छा खासा पैसा भी कमा सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आए। वीडियो पसंद है तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आप लोगों का लाइक ही हमारे लिए बहुत ही प्यार बहुमूल्य होता है, मतलब बहुत ही, अगर एक लाइक करते हैं तो दिल को सुकून मिलता है, तो लाइक कर दीजिएगा। और चैनल पे नए हो फ्रेंड्स तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, बेल आइकन को ऑल प्रेस कर लेना है, क्योंकि बहुत से लोगों के पास हमारे वीडियो जो चैनल पे वीडियो अपलोड करते हैं नोटिफिकेशन पहुंच ही नहीं पाता। हमारे ऑलरेडी सब्सक्राइबर बहुत हैं लेकिन व्यू बहुत डाउन आ रहे हैं। तो फ्रेंड्स प्लीज़ सपोर्ट कीजिए और फिर मिलते हैं कुछ ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।